आज का वीडियो एक खास वीडियो है and yes, आज मैं फिर से एक यूट्यूबर के वीडियो के उपर अपना वीडियो बना रहा हूँ गाइस मुझे पसंद नहीं है कि मैं दूसर यूट्यूबर का वीडियो लेके उनको गलत हरा के मैं अपना वीडियो प्रोमोट करूँ but guys, कुछ कुछ वीडियो ऐसे होते हैं जिससे हमारे community में wrong message जाता है, गलत information जाती है and बच्चे लोग उसको गलत तरीके से समझ के और गलत काम करने लगते आगे so इसके लिए उसको correction करने के लिए मैं आज एक वीडियो बना रहा हूँ recently एक YouTuber ने वीडियो बनाया था कि कोई एक लड़का चंदीगड़का स्कॉट मारते समय he lost his testicle and वो अपना interview जैसा बता रहे है कि squatting मारते समय क्या हुआ, उनके testicle में pain हुआ, फिर उसने medicine लिया नहीं लिया फिर डॉक्टर के पास गए and फिर उसके कुछ साल के बार उसको हरनी आया या hydrocelle कुछ हुआ, फिर वापिस डॉक्टर के पास गए तो डॉक्टर ने उनको बताया कि उनको एक ही testicle है, तब उनको पता चला कि उनको एक ही testicle है वीडियो में काफी सारा confusion है, यूटीबर को भी खुटको समझ में नहीं आ रहे हो लड़का क्या बोल रहा है और इंसक्ट लड़कों को भी समझ में नहीं आ रहे कि उसके साथ हुआ क्या है हैं तो यही नहीं सक्लारीफिकेशन में करना चाहता हूं और सबसे पहले भी सारा कि आसे यह नोटो तुल यह अँदो थेस्टिकल कि एस यह में बना लिजएगा अटेशल आ और आ नहीं है कि स्कॉर्टिंग करने से यार वो लड़के का टेस्टिकल चला गया कि मेरे साथ बी इसा होगा काईज इस नोट पॉसिबल इस नोट बॉइंट अपन है ना सो गाइज एक्टुएशन हुआ क्या एंड उसके बारे में अभी देता हूँ हुआज व लड़के को वया था दिरिग भी स्कॉर्टिंग अपन टेस्टिकलर टॉर्शन क्या है क्या है क्या होता है उसका इलाज क्या है और उसे बच्चे कैसे let's see what it is rotation of testis, testis जो है वो घूम जाते है and उसके वैसे क्या होता है उसके जो blood flow, blood vessel उसको attach रहते है उसमें twist आ जाता है and stopping of blood flow यानि blood जो है testicle तक पुरी तरीके से नहीं पोच्छता है उसके बाद आपको pain और swelling उसर testicle में feel होए लगते है तो testicle में दर्थ और सूच जाता है फिर अगर उसका time पे अपने इलाज नहीं किया, time पे आप surgeon के पास नहीं गए तो death of testicular and surrounding tissue जिसको बोलते है necrosis अगर किसी भी body part को लंबे समय तक अगर blood supply नहीं मिलता है उसको oxygen नहीं मिलता है तो उदर के cells है वो मरना शुरू हो जाते है which is called as necrosis तो testicle के cells मरना शुरू हो जाते है जिसके वज़े से क्या होता है कि shrinkage of testicle होता है जिसको testicle के cells मरने लगते है और उसके वैसे testicle छोटा होने लगता है so guys यह ही है testicle torsion testicles जो है hanging parts है जिसको blood vessels और बहुत सब्सक्राइब रहता है inside a scrotal sac and उसमें क्या होता है testicle घूम जाता है घूम जाने से blood circulation नहीं होता है उतर के cells मरने लगते है और time पर इलाज नहीं हुआ तो testicle therapy छोटी हो सकती है so इसके causes क्या है यह किसको हो सकता है या क्या-क्या possibilities है ऐसा होने का किसको possible है so inherited हो सकता है inherited it is not confirmed but हो सकता है अगर daddy को हुआ है तो बेटे को भी हो सकता है it can happen anytime time कभी भी हो सकता है खाते समय नहाते समय सोते समय में कभी भी मिस ज़रूरी नहीं है squatting मारते समय ही होना है आपको it can happen in any position बेठे हुए भागते हुए सोते हुए खड़े रहते हुए in any position it can happen and usually 10 से 25 साल के लड़कों के बीश्म यह होता है जिसको history of torsion है जिसको पहले history of torsion हुआ है उसे इलाज किया उसको बहुत possibility है कि उसको फिसे torsion हो सकता है and real reason is unknown यह क्यों होता है हम इसका को specific reason नहीं है यह किसी को भी हो सकता है अगर आपके नसीर में लिखा है so it can happen to you anytime so इसका diagnosis कैसा करे डाइनोसिस इसका clinical अगर आपका surgeon अच्छा है डॉक्टर अच्छा है वो clinical ही देखके बता सकते है कि आपको torsion और टेस्ट जिसे पिर sonography कर सकते हैं आप confirmation के लिए और CT scan या फिर MRI कर सकते हैं इसका treatment treatment इसका है manual retortion अगर आपका surgeon अच्छा है वो हातों से उसको manually फिर से rotate करके उसको normal position में लाके रख सकता है emergency surgery see guys it's an emergency case जैसे आप तुरण torsion of testis है आपको ऐसा diagnose हुआ आपको तुरण surgery के लिए जाना पड़ेगा means surgeon sack खोलता है testicles को वापी से अपने जगे पर लाता है testicles वो फिर से जड़ जाना शूरू हो जाता है testicles वापी नौर्मल हो सकता है and prevention के साथ करेगा prevention proper clothing and nothing as such इसका खाल ऐसा prevention करने की कि miss कुछ step नहीं है या आपको supporter पहना है या लंगोड पहना है it is not going to help so guys यही है testicle adoption और लड़के के साथ क्या हुआ exactly और लड़के को भी ख़वर नहीं है अगर उसका case के reports अगर उनकों अच्छे से मिले तो I can make it clear कि उसके साथ हुआ क्या था पहले बार उसका surgery हुआ नहीं हुआ उसमें surgeon ने उसका testicle निकाला कि नहीं निकाला I don't know but second time जो उसको हरने या हेड्रोसिल वरक उसको पता चला कि उसका एक testis है so पहले बार surgeon ने क्या किया उसका खुला सा नहीं हुआ है so case के बारे में in detail properly क्या हुआ बता नहीं सकता हूँ but guys आपको डरने कोई ज़रवत नहीं है and scouting वानने से अपकी testis गाया नहीं होगी so guys that's it for testicle attention ये video आपको कैसा आप मुझे बताईए अगर आपको पस्ने है तो please like, give, share with your friends and yes do subscribe my channel there is lot more to come till then bye you